नमस्कार दोस्तों, अगर आप लोग के jade Plant में से पत्तियाँ झड़ रही हैं या आपका jade Plant बिल्कुल भी घना नहीं हो पा रहा है तो यकीन मानिए आप लोग बहुत सही वीडियो पे आए हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये जेड प्लांट्स मेरे टेरेस पे लगाए हुए हैं, कितने घने हैं और मैंने इनको अलग-अलग छोटे-छोटे पॉट्स में और बड़े-बड़े पॉट्स में लगा रखा है। आज मैं आपको इन jade plants का तीन इंपॉर्टेंट सीक्रेट बताऊंगा कि कैसे सिंपल से तीन सीक्रेट आप अगर जान लेंगे तो jade Plant आप लोग खूब घना और खूब अच्छा हरा भरा बिल्कुल अपने घर पे कर सकते हैं। तो आइए चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे हुए और आपको बताते हैं वो ऐसे कौन से तीन से इम्पोर्टेंट सीक्रेट हैं। अगर आपने इन jade plants जो आपके घरों पे लगे हुए हैं उस पे अपनाए तो आपके भी jade Plant बिल्कुल मेरे टेरेस की तरह, जेड प्लांट्स की तरह बिल्कुल हरे भरे घने और बहुत ही खूबसूरत होंगे। आइए, जिसमें सबसे पहला सीक्रेट है वो है वाटरिंग का। आप लोगों को बहुत ध्यान देना है कि jade Plant में जब कभी भी आप लोग वाटरिंग करेंगे तो ऐसा ना हो कि उसकी सॉइल बहुत ज़्यादा सूखी हो जाए। बहुत ज़्यादा सूखी होने पे आप उसको वाटरिंग नहीं करेंगे। आप लोग को बस ये याद रखना है कि उसमें जब हम लोग की जो मिट्टी है ऊपर हल्की सी जैसे अगर सूख जाए तो आप उसको रेगुलर वाटर ऐड करते रहिए। अगर आपने कम वाटरिंग करी तो जो सबसे प्रमुख कारण होता है ये हम लोग की जेड की पत्तियां गिरने का, वो हम लोग का होता है अगर कम वाटरिंग उसमें हुई। ये भी याद आपको रखना है कि अगर आपने ज़्यादा वाटरिंग कर दी तो ज़्यादा वाटरिंग करने से भी उसमें क्या हो जाता है, उसकी जड़ें सड़ जाती हैं। तो आपको वाटरिंग का बहुत ही खास ध्यान रखना पड़ेगा। इतने टाइम जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तो मेरे यहाँ टेरेस पे बारिश हो रखी है, तो अगर मैं आपको सीक्रेट इसका बताऊं, मुझे जैसे ही पता चला बारिश हो रही थी तो मैंने उन पौधों को अंदर रख लिया था जिसमें ये बारिश से बच जाए, जिसमें बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग ना हो। तो वाटरिंग आपको ध्यान रखनी है, रेगुलर बेसिस पे वाटर ऐड करना है, ध्यान रखिएगा ओवर वाटरिंग ना हो। अगर कम वाटर हुआ तो उससे आपकी पत्तियां झड़ेंगी और ज़्यादा आपने डाल दिया तो उससे भी क्या होगा भाई, जड़ें खराब होंगी। ये देखिए इस कितने खूबसूरत पॉट में मैंने jade Plant लगा रखा है। दूसरा इंपॉर्टेंट सीक्रेट चलिए मैं आपको बता सकता हूँ, वो ये है कि सनलाइट। आपको ये याद रखना है कि देखिए आपको jade Plant को पार्शियल सनलाइट में तो रखना ही रखना है। अगर आपको बीच-बीच में क्या करना है कि उस प्लांट को अपना फुल सनलाइट में भी रखना है। देखिए बहुत ज़्यादा अगर फुल सनलाइट में रख देंगे तो उस केस में क्या होता है कि उसकी पत्तियां जलने लगती हैं, लेकिन कभी-कभी उनको फुल सनलाइट भी ज़रूरत होती है। तो आपको करना क्या है, पार्शियल सनलाइट तो उसको मिले, अच्छा खासा उसमें उसको सनलाइट मिले। तो सनलाइट का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। जैसा कि आप ये देखिए कितना खूबसूरत, देखिए मैंने jade Plant इसमें, ये सबसे पुराना jade Plant मेरा यही है। आप नीचे इसका तना देखिए कितना मोटा है, कितने खूबसूरत तरीके से देखिए मैंने इसकी, इसकी देखिए जड़ें ऊपर तक देखिए दिख रही हैं सब पूरी, कितना खूबसूरत देखिए लग रहा है देखने से ही। ये मैं बहुत छोटा सा पौधा लाया था, आज देखिए कितना खूबसूरत लग रखा है। अभी मैंने इसकी कटिंग नहीं करी है, मैं इसकी जैसी कटिंग करूंगा तो इसको जो भी कटिंग करके निकलेगा मैं छोटी-छोटी जगह सब पौधों और लगा दूंगा, उसमें भी सब निकल आएंगे।
<clears throat> तीसरा इंपॉर्टेंट सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। शेयर करने से पहले देखिए मैं आपको बता देता हूँ कैसे कटिंग होगी। बस सिंपल सा आपको ऐसे पकड़ना है, बस जेड के प्लांट की डंडी को बस सिंपल तरीके से आप ऐसे इसको तोड़ लीजिएगा। तोड़ करके आपको कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं लगानी है, आपको बस तोड़ करके सीधे मिट्टी में इसको बस ऐसे ही लगा देना है। यकीन मानिए बहुत आराम से लग जाता है। Jade plant low maintenance plant है, कोई बहुत बड़ी दिक्कत इसमें नहीं होगी। ये जितने भी मैंने छोटे-छोटे पौधे लगा रखे हैं, इसकी कटिंग से जितने भी jade Plant निकलता है मैं ऐसे ही लगा देता हूँ और बहुत अच्छा हो जाता है। फिर इससे मैं बोनसाई बनाता हूँ। तीसरा इंपॉर्टेंट सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ <clears throat> वो है फर्टिलाइज़र। देखिए jade Plant हम लोग का फैल बहुत अच्छे से जाता है, बहुत ज़्यादा रिपॉटिंग करने में भी उसमें दिक्कत होगी, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर आपने यूज़ किया तो उसको बिना आपको सॉइल रिपॉट करे ही आप क्या कर सकते हैं, खूब अच्छे से उसको फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो दोस्तों फर्टिलाइज़र भी देना देना हम लोग का बहुत ज़रूरी होता है, समय समय पे फर्टिलाइज़र भी ज़रूरी होता है। ख़ास तौर से अगर आप लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, अगर आपने मेरे पौधे अच्छे लगे हों तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने और भी नियर एंड डियर वंस के साथ jade Plant से रिलेटेड आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। Thank you so much, आप लोगों ने मेरे इस वीडियो को देखा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग को जैसा भी वीडियो लगा हो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि कैसे लगे हमारे छत की बागबानी। थैंक यू सो मच दोस्तों।